देखिए, आज जो टॉपिक हम लोग शुरू करेंगे उसका नाम है PREMUTATION COMBINATION, और फिर इसके बाद आएगा PROBABILITY, है ना। मतलब परम्यूटेशन को हिंदी में बोलते हैं क्रमचय, COMBINATION को हिंदी में बोलते हैं संचय, फिर एक आएगा PROBABILITY जिसको बोलते हैं प्रायिकता, है ना। तो लगभग हर एग्जाम में इसके भी क्वेश्चंस आते हैं, है ना, काफी कम आते हैं लेकिन लगभग हर एग्जाम्स में इसके क्वेश्चंस आते ही हैं, है ना। तो ये चैप्टर, वैसे तो कोई भी चैप्टर हो हर चैप्टर सीखना ही है, क्योंकि 33 या 35 या जितने भी टॉपिक्स हैं हर बार सारे टॉपिक्स नहीं आते, लेकिन कोई ना कोई टॉपिक से क्वेश्चंस आते ही हैं। शिफ्ट वाइज एग्जाम्स होते हैं, किसी शिफ्ट में आया किसी में नहीं आया, तो सीखना तो आपको हर चीज है, है ना, आपको हर चीज करते आनी चाहिए, हर चीज सीखनी आपको पड़ेगी, ठीक है। हाँ, बैंकिंग एग्जाम्स का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बैंक में ये आता ही आता है, है ना। स्टेट लेवल के जो एग्जाम्स होते हैं उसमें ये बहुत आता है, एसएससी में भी आता है लेकिन उतना ज्यादा नहीं, लेकिन बाकी सभी एग्जाम्स में ये खूब आता है, ठीक है। ताला क्यों बना हुआ है अभी बताते हैं, ताला क्यों बना है, ये डॉट्स क्यों यहां बने हुए हैं, सब बातें बताते हैं, है ना। कई लोगों के लिए ये चैप्टर फर्स्ट टाइम होगा, पहली बार वो अपने जीवन में इसको पढ़ेंगे, ठीक है। हाँ, बैंक में अलजेब्रा, ट्रिग्नोमेट्री, ज्योमेट्री कुछ नहीं आता, है ना। चलिए, तो आपको थोड़ा सा मैं इसका पहले बेसिक बताता हूं कि आखिर इसमें क्या-क्या चीजें होती हैं। देखो, जैसे हम पहले दो चीजों को समझें, एक होता है क्रमचय, दूसरा होता है संचय, ठीक है। इसको अगर मैं कहूं क्रमचय, क्रमचय का मतलब होगा परम्यूटेशन और संचय का मतलब होता है COMBINATION, ठीक है। पर अभी भी आपको समझ नहीं आ रहा होगा कि इस चैप्टर में करना क्या है। देखिए, PREMUTATION, COMBINATION, PROBABILITY, सारी बातों की अगर, सारी चीजों की अगर हम बात करें, so it's all about calculation of possibility. किसी भी चीज के होने की संभावना, किसी भी चीज के घटित होने की संभावना, किसी भी चीज के होने के चांसेस, तो ये जो पूरा कैलकुलेशन है पॉसिबिलिटी, मतलब आप सोचिए मैथमेटिशियंस ने, गणितज्ञ लोगों ने पॉसिबिलिटी का भी फॉर्मूला बना गए कि भैया कोई चीज होने की संभावना कितनी होगी, उसकी पॉसिबिलिटी क्या है, उसका भी उन्होंने सिस्टम क्या बना गए हैं, पूरा PREMUTATION COMBINATION PROBABILITY बना गए, है ना। तो अगर हम नॉर्मली किसी चीज को बात करते हैं तो ऐसे बोलते हैं हाँ आज ऐसा हो सकता है, आज गर्मी इतनी पड़ सकती है, आज बारिश हो सकती है, आज ऐसा हो सकता है, आज वैसा हो सकता है। हम हो सकता है शब्द बार-बार प्रयोग करते हैं, ये क्या है? ये संभावना है। इसी को अगर मैथ्स में फॉर्मूले में कन्वर्ट कर दिया जाए तो फिर इसके आंसर आएंगे कि आज गर्मी पड़ने, आज गर्मी का जो अपना तापमान है वो 45 डिग्री जाने की PROBABILITY जो है चार बटे पांच सौ पंद्रह है, तो इसमें ऐसे आंसर्स आएंगे। अब अभी सीखोगे इनका मतलब क्या है। तो देखिए, सबसे पहले अगर बात करें परम्यूटेशन की, तो परम्यूटेशन या क्रमचय किसी भी चीज के जब अरेंजमेंट की बात होगी, है ना, किसी भी चीज के जब अरेंजमेंट की बात होगी तो वहां पे परम्यूटेशन लगेगा। और किसी भी चीज के जब सिलेक्शन की बात होगी, किसी को भी चुनने की बात होगी, तो वहां पे आपका संचय लगेगा, है ना। किसी चीज को मुझे अरेंज करना है, अभी आप बस 10-15 मिनट मुझे सुनते जाना, जब दो चार क्वेश्चंस हो जाएंगे तो आपको समझ में आने लगेगा कि हम क्या बात कर रहे हैं, ये चल क्या रहा है। बस सुनते जाओ अब अभी अच्छे से, प्यार से, अच्छे बच्चों की तरह फुल स्क्रीन करके। हाँ, इलेवेंथ में पढ़ा था, हाँ, दिमाग पे जो ताला लगा है वो खोलेंगे आज, ठीक है। सुनो, जब भी अरेंजमेंट की बात होगी तो क्रमचय, और जब भी किसी चीज को चुनने की बात होगी तो संचय यानी सिलेक्शन यानी कॉम्बिनेशन। देखो यहां परम्यूटेशन आया है, मतलब यहां पर एक फॉर्मूला हम यूज करते हैं जिसे बोलते हैं एन, पी और आर। यहां पे कॉम्बिनेशन सी आया है तो इसका फॉर्मूला होता है एन सी आर, ठीक है। यहां एन मतलब हो जाता है कि टोटल कितनी चीजें हैं, और आर मतलब हो जाता है कि आप जिन चीजों को यहां पे इधर अरेंज कर रहे हो या सिलेक्ट कर रहे हो। आर मतलब जिन चीजों को आपको अरेंज करना है या जिन चीजों को आपको सिलेक्ट करना है वो आप यहां पे ले लेते हो। एनपीआर, एनसीआर, ये बहुत चलेगा। और ये जो चैप्टर है थोड़ा फॉर्मूला बेस्ड है, है ना, मतलब यहां लॉजिक से ज्यादा फॉर्मूले इंपॉर्टेंट है। फॉर्मूले कैसे अप्लाई करना है, क्या करना है, वो चीजें हम सीखेंगे और फिर यहां पे क्वेश्चंस इनको सॉल्व करेंगे। अब बात आती है एनपीआर की, तो एनपीआर का फॉर्मूला होता है एन का फैक्टोरियल बटे में एन माइनस आर का फैक्टोरियल, ठीक है। एनसीआर का फॉर्मूला, एनसीआर होता है एन का फैक्टोरियल, नीचे आ जाएगा आर का फैक्टोरियल और एन माइनस आर का फैक्टोरियल। अब इसको सॉल्व करने से पहले कि ये फॉर्मूला क्या होता है, आपको पहले पता होना चाहिए कि फैक्टोरियल क्या होता है। तो जैसे मैंने कभी लिखा कि 5 का फैक्टोरियल, और ये शायद हमने किसी चैप्टर में कभी यूज किया हो, है ना, तो फैक्टोरियल कभी भी साइन लगा मतलब आप उस नंबर को मल्टीप्लाई करते करते कहां तक लेकर जाओगे, 1 तक लेकर जाओगे, ठीक है। जैसे हमने लगाया 5 का फैक्टोरियल तो 5 into four into three into two into one and your answer is 120। तो हम कहेंगे 5 के फैक्टोरियल की वैल्यू कितनी है, 120 है।
मैंने आपसे कहा थ्री का फैक्टोरियल, तो थ्री का फैक्टोरियल क्या हो जाएगा, three into two into one is equal to six. तो हम कहेंगे सर थ्री का फैक्टोरियल क्या होता है, सिक्स होता है। हमने कहा सिक्स का फैक्टोरियल, तो सिक्स का factorial six into five into four into three into two into one, तो इसको जब आप सॉल्व करोगे तो ये आएगा आपका सेवन ट्वेंटी, और सिक्स के फैक्टोरियल की वैल्यू क्या हो जाती है, सेवन ट्वेंटी। तो जब भी ऐसा उल्टा आई लगा मिले, कई बच्चे बोलते हैं सर उल्टा आई क्या होता है, उल्टा आई नहीं होता है, इसको फैक्टोरियल का साइन बोलते हैं, फैक्टोरियल का चिन्ह बोलते हैं। इसका मतलब उसको मल्टीप्लाई करते हुए आपको कहां तक लेकर जाना है, वन तक लेकर जाना है। आ रही है क्या बात समझ में? अभी अपन लोग आगे और सीखेंगे, है ना। जैसे आप अभी इतना समझ लीजिए कि वन का फैक्टोरियल क्या होता है वन, टू का फैक्टोरियल क्या होता है टू, थ्री का फैक्टोरियल क्या होता है सिक्स, फोर का फैक्टोरियल क्या होता है ट्वेंटी फोर, फाइव का फैक्टोरियल क्या होता है वन ट्वेंटी, है ना, सिक्स का फैक्टोरियल क्या होता है सेवन ट्वेंटी, सेवन का फैक्टोरियल क्या होता है तो ये हो जाएगा आपका फाइव जीरो फोर जीरो, है ना, एट का फैक्टोरियल क्या होता है तो ये हो जाएगा आपका four zero three two zero and so on. इतना भी अगर आपको याद है तो सफिशिएंट है, और इससे ज्यादा मैं बोलता हूं याद करना भी नहीं, है ना, इतना सफिशिएंट है। कैसे निकल के आया वो मैंने आपको समझाया कि किसकी वैल्यू कैसे निकल के आ रही है। अब आते हैं इस क्वेश्चन पे। जैसे अभी मैं बस एक एग्जाम्पल ले रहा हूं यूं ही, है ना। जैसे एनपीआर में लेट से हमें दिया हुआ है, हमें कहा गया five C, sorry five P two. देखो जब किसी चीज को अरेंज करना होगा तो हम परम्यूटेशन लगाएंगे और वो हो जाएगा एनपीआर। तो यहां पे मैंने ऐसे ही लिख दिया है five P two, five P two. तो देखो यहां एन का मतलब फाइव है, आर का मतलब टू है, तो ऊपर फाइव है तो ऊपर फाइव का फैक्टोरियल, नीचे टू है, देखो नीचे लेते हैं दोनों का डिफरेंस, तो दोनों में डिफरेंस कितने का है, तो दोनों में डिफरेंस है थ्री का फैक्टोरियल, ये आ गया। अब फाइव का फैक्टोरियल क्या होता है, five into four into three into two into one. Three का फैक्टोरियल क्या होता है, थ्री टू वन, इनको करेंगे आप कैंसिल, ये हो गया कैंसिल, तो पांच और चार का मल्टीप्लाई बनके क्या बन जाएगा, वो ट्वेंटी बन जाएगा। ये आंसर आ गया। अब यही चीज अगर उधर ले लें, है ना, हमने कहा फाइव सी थ्री, सी का मतलब देखो पी मतलब परम्यूटेशन, सी मतलब कॉम्बिनेशन। मुझे यहां पे कोई चीज चुननी है और जब क्वेश्चंस आएंगे तो मैं आपको ये समझाऊंगा। तो फाइव सी थ्री क्या हो जाएगा, अब देखो एन का फैक्टोरियल ऊपर, तो ऊपर आ गया आपका फाइव का फैक्टोरियल, नीचे थ्री है तो थ्री का फैक्टोरियल, और फिर आपको दोनों का डिफरेंस भी लेना है तो दोनों का डिफरेंस है टू का फैक्टोरियल। तो आपको दोनों में डिफरेंस समझ में आया होगा कि यहाँ पे दोनों में डिफरेंस क्या है। अच्छा मैंने यहाँ पे यहाँ टू लिख देता हूं मैं, सेम हो जाएगा, ठीक है, बात एक ही है।
ठीक है, ये दो इधर फर्क की कुछ नहीं पड़ेगा आंसर में, मैं इधर लिखूं या इधर, क्योंकि मल्टीप्लाई है। तो फाइव का फैक्टोरियल, टू का फैक्टोरियल, दोनों का डिफरेंस का फैक्टोरियल। तो यहां पे केवल डिफरेंस लेते हैं, है ना, और यहां पे आर भी लेते हैं और दोनों का डिफरेंस भी लेते हैं, ये यहां पे डिफरेंस है। ठीक है, चलो अब आगे सुनो। फाइव का फैक्टोरियल मतलब five into four into three two one, two का फैक्टोरियल मतलब टू इंटू वन, थ्री का फैक्टोरियल मतलब थ्री टू वन। आंसर आपको अब दिखने लगा होगा क्या आ रहा होगा। देखो थ्री टू वन से थ्री टू वन गया और टू से ये टू टाइम्स गया, तो पांच का दुगना, इस बार आपका आंसर कितना आएगा, दस, टेन आएगा। ये हो गया आपका PREMUTATION AND COMBINATION का एकदम बेसिक क्या होता है और कैसे यूज करना है, और ये आपको गाड़ी समझ में आई गई होगी। ठीक है यहां तक। और ये फिर मैं बोल रहा हूं टोटल फॉर्मूला बेस्ड चैप्टर है, फॉर्मूले पे आपको नजर पकड़ बनानी पड़ेगी। और यहां पे आपको पहले से पता नहीं होगा, मतलब क्वेश्चन में दिया नहीं रहेगा क्या लगाना है, आपको क्वेश्चन को पढ़ना है और समझना है कि कौन सा फॉर्मूला यहां पे लगेगा। ठीक है, एनपीआर एनसीआर, कोई दिक्कत परेशानी किसी को भी? क्लियर है यहां तक सारी बातें? बिल्कुल ठीक है। चलो इसके अलावा कुछ चीजों की वैल्यू आप याद रखना, मैं आपको दिखा रहा हूं, आगे आएगा, है ना। जैसे आप इसको याद रखना, इसमें कुछ चीजें मिसिंग है, चलो मैं आपको इसको कल दिखाऊंगा, है ना, कुछ चीजें और मिसिंग है यहाँ पे, वो मैं आपको कल दिखा दूंगा। <clears throat> ये आप बता ही दूं क्या? चलो इतना आप देख लो। कभी भी आपसे अगर पूछा जाए कि जीरो का फैक्टोरियल क्या होगा, इसको थोड़ा इधर कर देते हैं। जीरो का फैक्टोरियल क्या होता है, तो उसकी वैल्यू भी वन होती है। वन का फैक्टोरियल भी वन, जीरो का फैक्टोरियल भी वन। कभी भी एन पी जीरो आता है, ये रटने वाली, याद करने वाली चीजें, और आप इनको अगर खुद से सॉल्व करके देखोगे तो आपको समझ में आ भी जाएगा, है ना। तो एन पी जीरो का मतलब क्या होता है, वन। अगर कभी एन पी वन आया है तो उसका मतलब होता है एन। एन पी एन मतलब अगर दोनों नंबर सेम है, भाई मैंने कहा फाइव सी फाइव है ना, तो उसका आंसर क्या आएगा, इसका आंसर आएगा फाइव का फैक्टोरियल। मैंने कहा फोर पी बोल रहा हूं यार, सॉरी सी बोल रहा हूं, यहां पी आएगा, है ना। मैंने कहा फोर पी फोर, तो इसका आंसर आएगा फोर का फैक्टोरियल, ठीक है, क्योंकि दोनों में डिफरेंस कुछ नहीं आएगा, दोनों का डिफरेंस क्या हो जाएगा, जीरो, जीरो मतलब वन, तो ऊपर वाले नंबर का ही फैक्टोरियल बचेगा आपके पास, है ना। हमने कहा फाइव पी वन, तो आंसर आपका क्या आ जाएगा, फाइव आ जाएगा। और करके देखना आपसे आराम से चीजें बनेंगी। तो ये थोड़ी सी बेसिक चीजें, याद रखने वाली चीजें जिनको आप याद रखेंगे, है ना। इसके बाद आप याद रखें, जैसे मान लो यही चीज एन सी में आ जाए, है ना। अगर यही चीज आ जाए कि भैया एन सी जीरो, तो इसका मतलब भी क्या होगा, एन सी जीरो का मतलब भी क्या होगा, वन होगा। क्लियर है? हाँ। इसके बाद अगर हम इसी में देखें कि एन सी वन का आंसर क्या आएगा, तो इसका आंसर भी कितना आ जाएगा, इसका आंसर भी आपका वन एन आ जाएगा, है ना। और अगर इसको देखेंगे तो ये होगा एन सी एन, जिसका मतलब क्या होगा, जिसका मतलब होगा आपका वन। ये आप याद रखना, ठीक है। हाँ, अरेंजमेंट और सिलेक्शन में क्या फर्क है मैं समझा रहा हूं, इतनी बातें आपको समझ में आ गई। एन सी जीरो मतलब वन, एन सी वन मतलब एन, और एन सी एन का मतलब कितना हो जाता है वन। सॉल्व करके देखना, अभी जो मैंने आपको ये फॉर्मूले समझाए थे आपको क्लियर होगा, है ना। अब देखो इस चैप्टर में हम क्या-क्या टाइप्स पढ़ने वाले हैं, आपको एक मोटा-मोटा मैं समझा देता हूं क्या-क्या टाइप्स यहां पे रहेंगे, है ना। नंबर वन हम सीखेंगे वर्ड्स अरेंजमेंट, है ना, वर्ड्स को अरेंज करना, वर्ड्स का अरेंजमेंट, है ना। वर्ड्स अरेंजमेंट कैसे होते हैं, जैसे हमने कहा इंडिया, इंडिया वर्ड से कितने वर्ड्स बनाए सक, जा सकते हैं, शब्दों को उलट पुलट करके कितने वर्ड्स अरेंज कर सकते हैं, तो ये अरेंजमेंट का बेसिकली एग्जाम्पल होगा। फिर सेकंड एक क्वेश्चन होता है, इट्स अबाउट कमिटी, ठीक है, कमिटी हो जाता है जिसको हिंदी में हम क्या बोलते हैं, हिंदी में बोलते हैं समिति, है ना, कमिटी या समिति। स्पेलिंग देख लेना, मैं शायद कुछ गड़बड़ कर रहा हूं, स्पेलिंग आप बताना क्या आएगा, डबल एम आएगा क्या, कमिटी या क्या होता है, डबल टी डबल ई, देख लेना आप, है ना, स्पेलिंग में श्योर नहीं हूं। तो कमिटी से रिलेटेड क्वेश्चन या समिति वाले क्वेश्चंस होते हैं, जैसे आपसे कहा जाएगा चार आदमी और पांच महिलाओं में से हमें दो आदमी और एक महिला की कमिटी बनानी है, समिति बनानी है, कितनी समितियां बन सकती हैं, है ना। इसके बाद नंबर थ्री पे हम देखेंगे, अब ये हो गया आपका अरेंजमेंट, ये हो गया आपका एक प्रकार का ये भी अरेंजमेंट ही हुआ कि आपको इतने लोगों में से चार लोगों की एक कमेटी बनानी है, अरेंज करना है। आपने सिटिंग वाले कुछ क्वेश्चंस देखे होंगे जिसमें आपको बोला जाता है कि चार लड़के दो लड़कियां हैं, छह कुर्सियां हैं, उस पे उनको बिठाना है कि कोई भी दो लड़कियां साथ में ना बैठे। ऐसे जो क्वेश्चंस हैं वो यहाँ पे आपके आएंगे, है ना। इसके बाद तीसरा जब हम इसमें आगे बढ़ेंगे तो इन्हीं के कुछ मिक्स क्वेश्चंस होते हैं। फिर मेन चालू होता है आपका बॉल्स वाले क्वेश्चंस। बॉल्स वाले क्वेश्चंस कैसे कि एक बैग है, उसमें चार रेड और पांच ब्लू कलर की बॉल है, आपको आंख बंद करके एक बॉल रैंडम निकालनी है, वो बॉल रेड कलर की निकले, इसकी क्या PROBABILITY है, इसकी क्या प्रायिकता है। तो बॉल्स वाले क्वेश्चंस आप सीखोगे। इसके बाद आप सीखोगे कॉइन्स वाले क्वेश्चन, है ना, कि दो कॉइन्स को या तीन कॉइन्स को या चार कॉइन्स को टॉस किया जाए, चार कॉइन्स को उछाला जाए, एक पर हेड और तीन पर टेल आए, इसकी क्या PROBABILITY है, ऐसे क्वेश्चंस आएंगे। इसके बाद नेक्स्ट आप सीखोगे डाइस, डाइस मतलब पासा, कि तीन पासे फेंके गए, तीनों का टोटल पांच आए, तीनों का टोटल आठ आए, इसकी क्या PROBABILITY है, है ना। दो डाइस फेंके गए, <coughs> दोनों का टोटल एक ऑड नंबर हो, इसकी क्या PROBABILITY है। और last but not the least, cards, ताश के पत्ते, जो आप में से कई लोगों ने खूब खेले होंगे और कई लोगों ने खेले ही नहीं होंगे कभी, कार्ड्स वाले, है ना। कार्ड्स वाले कैसे होते हैं कि आपके पास दो कार्ड्स हैं या एक पूरा पैक रखा हुआ है कार्ड्स का, है ना, ताश के पत्ते रखे हुए हैं पूरे 52, उसमें से एक पत्ता निकालना है, एक पत्ता उसमें से निकालना है और वो पत्ता बादशाह हो या इक्का हो या चीड़ी, चीड़ी होता है ना, चीड़ी होता है, और हुकुम का इक्का हो, या ऐसे जो अलग-अलग पूरे 52 कार्ड्स होते हैं, है ना, ईंट का इक्का हो, इसकी क्या PROBABILITY है। तो ये चीजें भी आप इसमें सीखोगे। तो बेसिकली ये मोटे-मोटे टाइप्स हैं, फिर इनके अंदर बहुत सारी कंडीशंस होती हैं, वो सारी हम चीजें सीखेंगे। सो बेसिकली हम क्या सीख रहे हैं कि किसी भी चीज की होने की कैलकुलेशन कैसे की जाए, उसकी पॉसिबिलिटी की कैलकुलेशन कैसे की जाए, वो यहां पे आप सीखोगे। हाँ, लाल पीली नीली गेंद जो होती है, अरेंजमेंट, ये सारी चीजें हम वन बाय वन सीखेंगे। क्लियर है? बात समझ आ रही है? अब आगे सुनो। जैसे आप एक क्वेश्चन देखिए, है ना, थोड़ा सा इसका बेसिक बता दूं क्या मैं आपको, और एक बात सुन लो मेरी। जैसे मैंने कहा आ, कोई ऐसा वर्ड लेते हैं, जैसे हम हमारे इंदौर वर्ड को ही ले लेते हैं, क्योंकि इसमें कोई भी लेटर रिपीट नहीं हो रहा है। पहले इसको सुनना, है ना। क्वेश्चन कैसा आएगा कि इंदौर वर्ड को कितने तरीके से अरेंज कर सकते हैं, कितने तरीके से अरेंज किया जाए कि अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट वर्ड्स बने, नॉट मीनिंगफुल। जैसे रीजनिंग में आप जब यही क्वेश्चन करते हो तो वहां पे मीनिंग भी होना जरूरी है, यहाँ पे मीनिंग से कोई लेना देना नहीं है। आप तो कितने अरेंजमेंट कर सकते हो, कितने नए नए वर्ड्स बना सकते हो, बस ये आपसे पूछा है। तो आपको एक छोटा सा पहले मैं एग्जाम्पल देता हूं, है ना, तो आप इसको रिलेट कर पाओगे। जैसे हम कोई भी छोटा सा एग्जाम्पल ले लें, मैंने कहा कि भैया पेन एग्जाम्पल ले लो आप, पीईएन पेन, ठीक है। मुझे बताओ पेन से कितने अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट वर्ड्स बन सकते हैं। तो आप कहोगे सर पेन एक खुद हो गया, फिर हमने सर एक एन और ई को एक्सचेंज कर दिया, सर ई को आगे ले लेते हैं तो ई पी एन हो गया और ई एन पी हो गया। फिर आप बोलोगे सर एन को भी आगे ले लें क्या, तो एन पी ई हो गया और एन ई पी हो गया। इससे ज्यादा कुछ नहीं कर सकते आप। तो जो तीन लेटर्स हैं आपके पास पी ई एन, इससे आप कितने अरेंजमेंट कर सकते हो, आप छह अरेंजमेंट कर सकते हो, है ना। तो ये तो छोटा वर्ड था, आपने बना के देख लिया, लेकिन आप हर बार ऐसा कर पाओगे क्या? नहीं कर पाओगे। तो इसका ना पूरा तरीका बना दिया। भाई मैं कहूंगा चलो इसी तरीके से एजुकेशन वर्ड से बताओ कितने वर्ड्स बन सकते हैं, आप पागल हो जाओगे ऐसे अरेंज कर करके, है ना। तो उसका सिंपल सा तरीका यह होता है कि पेन में कितने लेटर्स हैं, वन टू थ्री, तो आप लेंगे यहां पे थ्री का फैक्टोरियल।
तीन का फैक्टोरियल लोगे। तीन का फैक्टोरियल क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा three into two into one, so your answer is six, है ना भाई। तीन लेटर को उलट पुलट करके कितने पर, कितने उसके अरेंजमेंट हो सकते हैं, सो दैट इज सिक्स। ये होता है आपका बेसिकली फैक्टोरियल कि तीन चीजों को कितने तरीके से अरेंज कर सकते हैं, चार चीजों को कितने तरीके से अरेंज कर सकते हैं, तो हम वहां पे फैक्टोरियल लगा देते हैं। अब इंदौर पे आ जाओ तो one two three four five six, छह यूनिक डिफरेंट लेटर्स हैं, सिक्स का फैक्टोरियल, और सिक्स का फैक्टोरियल मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही बताया था, और नहीं याद हो तो आप ऐसे लिख के उसको सॉल्व कर लेना। आंसर इज सेवन ट्वेंटी। तो टोटल सात सौ बीस टाइप से हम अरेंज कर सकते हैं इंदौर वर्ड को, ये मेन बात है। आ रही बात समझ में? अच्छा, और आगे सुनो, फिर जैसे एक और एग्जाम्पल हम ले लेते हैं, है ना। हमने कहा कि भाई चलो ट्रिपल ए डबल बी और सी को कितने तरीके से अरेंज किया जा सकता है। तो आप यहां देखोगे sir one two three four five six, छह लेटर्स हैं, तो सर छह के फैक्टोरियल से डिवाइड करेंगे। लेकिन इसका एक और रूल है कि अगर कोई लेटर रिपीट होता है तो जितनी बार वो रिपीट होता है उतने रिपीटेशन से भाग देंगे। जैसे ए कितनी बार आ रहा है, तीन बार, तो आप थ्री के फैक्टोरियल से डिवाइड करोगे। बी कितनी बार आ रहा है, दो बार, तो आप दो के फैक्टोरियल से डिवाइड करोगे। जो जितनी बार आ रहा होगा उतनी बार लिख देना, है ना। तो triple A double B C छह लेटर्स हैं, सिक्स का फैक्टोरियल हो गया, है ना, थ्री का फैक्टोरियल, टू का फैक्टोरियल हो गया। सिक्स का फैक्टोरियल कितना होता है, डायरेक्ट लिख सकते हैं सेवन ट्वेंटी। थ्री का फैक्टोरियल कितना होता है सिक्स, टू का फैक्टोरियल कितना होता है टू, छह का दुगना बारह, बारह से कैंसिल होगा, बारह इंटू छह बहत्तर। So now your answer is sixty, साठ आपका आंसर आ जाएगा। आ रही बात समझ में? खेला समझ रहे हो? सिक्स यूनिक लेटर्स, तीन रिपीटेड हैं, ये दो बार हैं, सॉल्व करेंगे, आंसर इज सिक्स जीरो सिक्सटी। अब ठीक है, चलो अब आपको रियल क्वेश्चन पर लेकर चलते हैं। पढ़ो इस क्वेश्चन को, बिल्कुल सही बात। हाँ, मोबाइल नंबर जैसे अपने टेन डिजिट्स के मोबाइल होते हैं, है ना, one two three four five six seven eight nine, है ना, और एक हो जाता है आपका जीरो। अब आप सोचो कि इन दस लेटर से कितने सारे बन सकते हैं। लेकिन मोबाइल नंबर्स में एक और यूनिक बात होती है कि आप दस लेटर्स तो, दस नंबर्स तो ये हो गए, लेकिन अगर हम किसी भी नंबर को दोबारा रिपीट नहीं करेंगे तो टेन का फैक्टोरियल आएगा।
ठीक है। लेकिन अगर आप सोचिए रिपीट करेंगे, भाई हमने कहा कि हम नाइन को दो बार रिपीट करना चाहते हैं, हम नाइन को चार बार रिपीट करना चाहते हैं, तो आप किसी भी नंबर को अगर रीयूज करोगे तो ऐसे तो बहुत सारे कॉम्बिनेशंस हो जाते हैं। इसलिए अपना टेन डिजिट में मोबाइल नंबर से काम चल जाता है, है ना, क्योंकि टेन टेन डिजिट्स होती हैं, टेन आपके अंक होते हैं और फिर उनमें रिपीटेशन होता है, तो ऐसे करोड़ों कॉम्बिनेशंस बनाए जा सकते हैं, इसलिए टेन डिजिट्स में काम हो जाता है, है ना। चलो टोटल को कितने तरीके से लिख सकते हो भाई, तो T O T A L total, है ना, वन टू थ्री फोर फाइव। देखो पहले पूरा काउंट करोगे, पहले मत देखो रिपीट क्या है क्या नहीं है, पांच लेटर्स हैं लिख लो। फिर आप मुझे बताओ कि यहां टी कितनी बार आ रहा है, टी आ रहा है दो बार, सो डिवाइडेड बाय टू का फैक्टोरियल। फाइव का फैक्टोरियल हो गया आपका वन ट्वेंटी, टू का फैक्टोरियल टू हो गया, so your answer is sixty, six zero sixty is the right answer. बताओ बात समझ में आ रही है? हम्म, ये चैप्टर आपको हर किताब में नहीं मिलेगा, ठीक है, ये चैप्टर कम ही किताबों में मिलता है और कम ही लोग पढ़ाते हैं, लेकिन एग्जाम में आता है। इसको देखो आप तो, बैंकिंग के अक्षरों को कितने भिन्न भिन्न तरीकों से सजाया जा सकता है। चलो भैया सजाते हैं जरा, कितना प्यारा भाषा देख रहे हो आप, कितनी प्यारी भाषा है, है ना, सजाया जा सकता है। अब यहां पे आप पहले देखिए कि क्या कुछ रिपीट हो रहा है, है ना, कितने भिन्न भिन्न तरीकों से, how many different ways can the letters of word banking be arranged. समझ में आ रहा है, अरेंजमेंट है, है ना, डायरेक्ट आप इसको यूज कर पा रहे हो, ठीक है। तो one two three four five six seven, so seven का फैक्टोरियल, एंड क्या कुछ रिपीट हो रहा है क्या, तो आप बोलोगे हाँ सर एन दो बार आ रहा है, सो डिवाइडेड बाय टू का फैक्टोरियल, है ना। सेवन का फैक्टोरियल मैंने थोड़ी देर पहले बताया था फाइव जीरो फोर जीरो होता है, divided by two, answer is two five two zero, पच्चीस बीस, ये आपका आंसर आएगा ऑप्शन डी टू फाइव टू जीरो। फाइव जीरो फोर जीरो वाले जो हैं धोखा खा गए इसमें। थेरेपी, स्वर कभी साथ ना हो, स्वर दोनों छोर पर हो, है ना, और कितने पुनः किया जा सकता है, कितने तरीकों से पुनर्विन्यास कर सकते हैं, स्वर साथ आए। एक मिनट में देख रहा हूं, कुछ स्वर और एक व्यंजन का चयन कर सकते हैं। चलो आ, एक छोटा सा काम करते हैं, पहले मैं आपको थोड़ा आगे पीछे करवा रहा हूं क्वेश्चंस को, पहले इसको करो। डिजाइन के अक्षर को अलग-अलग कितनी तरीके से सजाया जाए ताकि स्वर दोनों छोर पर हो, है ना। स्वर मतलब क्या होता है, वॉवेल्स, और व्यंजन मतलब होता है कॉन्सोनेंट्स। स्वर दोनों छोर पर हो, vowels are at the two ends, दोनों छोर पर स्वर होना चाहिए। सो देखो भैया क्या करेंगे, ये हो गया डिजाइन। यहां पे आपको पता है वॉवेल्स यानी स्वर जो हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, ए आई ओ, ठीक है, ए आई ओ यू, ए ई आई ओ यू, है ना। अब यहां पे मुझे बताओ कि इस क्वेश्चन में डिजाइन वर्ड में कौन-कौन से वॉवेल्स या स्वर आए हुए हैं। तो आप कहोगे सर एक तो ई आया हुआ है और सर एक आई आया हुआ है, है ना। तो इन्होंने क्या बोला कि स्वर दोनों छोर पर होना चाहिए, है ना, मतलब शुरुआत भी किसी स्वर से होना चाहिए और अंत भी किसी स्वर पर होना चाहिए, यह आपसे यहां पे बोला गया है, ठीक है। तो सुनिएगा, यहां पे आप ई को इधर रख दो, आई को लास्ट में रख दो, और बचे कुचे कौन कौन बचा, डी बचा, एस बचा, जी बचा, एन बचा, ये आ जाएंगे यहां। भाई इन्होंने क्या बोला कि शुरुआत स्वर से होनी चाहिए, अंत स्वर पे होना चाहिए, दोनों छोर पर, दोनों किनारे पर, दोनों एंड्स पर क्या होना चाहिए, स्वर होना चाहिए, है ना। तो बेसिकली इसको मैं बोलता हूं किसी भी वर्ड की, लेटर की, डिजिट की पोजीशन को लॉक करना, है ना। आप यहां पे बेसिकली इन दोनों को लॉक कर रहे हो, आप बोल रहे हो कि तुम दोनों यहां से हिलना मत, है ना भाई, मेन दोनों गेट तुमको संभाल के रखना है, ये चारों कहीं बाहर नहीं जाने चाहिए, है ना। तो हमने दोनों की पोजीशन को लॉक कर दी, हमने इनसे क्या कहा कि तुम दोनों मत हिलना, लेकिन इनको स्वतंत्रता है, ये एकदम इंडिपेंडेंट है, ये कहीं भी आ जा सकते हैं, कितना भी उलट पुलट हो सकते हैं। तो देखो ये चारों फ्री हैं, ये कितने भी तरीके से अरेंज हो सकते हैं, दैट्स वाई 4 का फैक्टोरियल। लेकिन ऐसा बोला है क्या कि शुरू में ई आना चाहिए, आखिरी में आई आना चाहिए? तो ये भी हो सकता है कि आई इधर आ जाए और ई इधर चला जाए, है ना। ये दोनों आपस में जगह बदल सकते हैं, रहेंगे एंड पर, पर आपस में जगह बदल सकते हैं। तो ई उधर जा सकता है, आई इधर आ सकता है, क्योंकि ये दो लेटर्स हैं, दोनों आपस में जगह बदल सकते हैं, दैट्स वाई 2 का फैक्टोरियल और जुड़ जाएगा, ठीक है। तो 4 का फैक्टोरियल क्या हो जाएगा, चार तिया बारह दूना चौबीस और 2 का फैक्टोरियल 2। तो हम बोलेंगे कि भैया कितने अरेंजमेंट पॉसिबल हैं, ए इज द आंसर 48। आई बात समझ में, है ना। ये चार उलट पुलट हो सकते हैं, इनको आप अरेंज कर सकते हो तो 4 का फैक्टोरियल, बट ये दोनों आपस में इंटरचेंज हो सकते हैं तो 2 का फैक्टोरियल। ठीक है, डन है। चलो अब आपको एक और नया कॉन्सेप्ट सिखाते हैं इसी में, इसको जरा प्यार से समझना, है ना। ये भी आपका वॉवेल्स वाला ही क्वेश्चन है, वॉवेल्स शुड कम टुगेदर, ऐसा आता है इंग्लिश में, वॉवेल्स शुड कम टुगेदर।
और हिंदी में इसको क्या बोलते हैं ये लोग? स्वर हमेशा साथ आए, स्वर हमेशा साथ हो या आए, है ना। अब अच्छा, इसमें एक बात और मैं समझा दूँ, अगर कभी ऐसा हो जाता आपसे बोलते कि पहले आ, प्लेस पर ई आना चाहिए, एट द एंड आई आना चाहिए, तो फिर यहाँ टू का फैक्टोरियल नहीं लगाते। अगर इनकी पोजीशन एक्चुअल में लॉक होती कि नहीं ई यहीं रहेगा आई वहीं रहेगा, तो फिर दो का फैक्टोरियल नहीं कर सकते थे। पर क्योंकि दोनों एक्सचेंज हो सकते हैं इसलिए हमने टू का मल्टीप्लाई किया, ठीक है। हम्म, चलो अब आगे सुनो। यहाँ पे क्या होता है, जैसे हम वापस से एक और एग्जाम्पल लेते हैं, फिर हम एग्जाम्पल लेते हैं इंदौर का, ठीक है। मैंने आपसे कहा कि भैया इंदौर शब्द को ऐसे अरेंज करो ताकि स्वर हमेशा साथ आए। क्वेश्चन को ध्यान से सुनना, है ना। इंदौर को ऐसे अरेंज करो कि स्वर हमेशा साथ हो, है ना। In how many ways Indore word can be arrange so that all vowels should come together, सभी स्वर साथ आने चाहिए। अब पहले इसका लॉजिक समझो, फिर इसकी शॉर्ट ट्रिक समझेंगे कि इसका मतलब होता क्या है। देखो इसका लॉजिक क्या है, आपको देखना है स्वर कौन कौन से हैं। तो एक तो आई है, ओ है और ई है। आई, ओ और ई, तो बचे कौन? एन, डी और आर, है ना। आई, ओ, ई, एन, डी, आर, ये आपके तीन स्वर हो गए, तीन व्यंजन हो गए। स्वर साथ आने चाहिए, है ना भाई। कई बार ऐसा होता है ना अपने घरों में, जैसे कोई फंक्शन है या कुछ भी प्रोग्राम है, छोटे छोटे बच्चे होते हैं, तो अपन बोलते हैं देखो तुम दोनों साथ रहना, तीनों साथ रहना, कहीं जाना मत, है ना। जब अपन मम्मी पापा के साथ बचपन में छोटे रह-, छोटे थे तो जाते थे, वो बोलते थे यहीं बैठे रहना, दोनों एक दूसरे को छोड़ के मत जाना, है ना, जाओ तो दोनों साथ में जाना। बस आप समझ लो कि ये तीन छोटे से बच्चे हैं, हमने इनसे क्या कहा, तीनों कहीं भी, पहली बात तो जाना ही मत, और अगर जाओ तो तीनों साथ में जाना, कोई एक अकेला कहीं मत जाना, खो जाओगे तुम, है ना। तो हमने कहा कि भैया तुम तीनों साथ रहना, स्वर हमेशा साथ होना चाहिए, वॉवेल शुड कम टुगेदर। तो ये बड़े बच्चे हैं, ये बड़े लोग हैं, ये कहीं भी जा सकते हैं, लेकिन तुम तीनों कहीं भी जाओगे तो साथ में जाना। अब समझने की कोशिश करना क्या-क्या हो सकता है। भाई हो सकता है N D R I O E, ये तीन अलग-अलग लेटर्स हैं लेकिन ये हमेशा साथ-साथ चलेंगे। N D I O E R, ठीक है, फिर N I O E D R, है ना, फिर हम इसको चाहो तो आगे रख दो आई ओ ई और एन डी आर। और मैं ऐसे कितने, अभी तो मैंने एन डी आर रखा भाई, आर आगे डी इधर फिर एन इधर, और ऐसे कितने भी अरेंजमेंट हम कर सकते हैं, है ना। तो कहने का मतलब यह है कि ये तीनों फ्री हैं, ये कहीं भी आ जा सकते हैं, लेकिन ये जहाँ भी जाएँगे ये तीनों साथ में जाएँगे। तो आप एक बार के लिए देखो कि बेसिकली ये हैं तीन, लेकिन जगह तो काउंट तो एक ही की तरह हो रहे हैं, है ना। काउंट तो हमारी नजरों में ये एक ही हो रहा है। भाई हम कहेंगे एक ये सिंगल है, ये इंडिपेंडेंट है, ये इंडिपेंडेंट है, ये इंडिपेंडेंट है। अगर ये तीनों एक हो गए तो ये अपने आप में एक सिंगल ग्रुप कहलाएगा और हम कहेंगे भैया ये भी एक इंडिपेंडेंट ग्रुप हो गया। ये तीनों साथ में जाएँगे, लेकिन हम इनको किसकी तरह काउंट करेंगे, वन की तरह काउंट करेंगे। तो हमारे पास कितने लोग हो गए, एक दो तीन, और इनको हम तीन नहीं मानेंगे, इनको एक ही मानेंगे, है ना। तो वन टू थ्री और ये ग्रुप हो गया, तो हम कहेंगे सर फोर का फैक्टोरियल लगेगा। लेकिन ऐसा कहां बोला है आपसे कि आई ओ ई भी फिक्स है। भाई आई ओ ई अंदर एक दूसरे से तो जगह बदल सकते हैं ना, तो क्योंकि ये तीनों आपस में जगह बदल सकते हैं इसलिए तीन का फैक्टोरियल और लगाएँगे। तो फोर का फैक्टोरियल कितना हो गया ट्वेंटी फोर, थ्री का फैक्टोरियल कितना हो गया six, so your answer is one forty four. One forty four is the right answer. आ रही बात समझ में? बोलो, लॉजिक समझ में आया आपको कैसे करेंगे? ये हम पूरा एक मानेंगे, वन टू थ्री अपने आप में एक काउंट होगा, लेकिन ये इंटरनली एक दूसरे से जगह चेंज कर सकते हैं, इसलिए थ्री का फैक्टोरियल। तो इसीलिए हमने इसका एक शॉर्टकट बना दिया है ना। इसका एक शॉर्टकट क्या डिजाइन करा वो समझना। हमने कहा कि यार जितने भी, जितने भी कॉन्सोनेंट्स होंगे, है ना, जितने भी कॉन्सोनेंट्स होंगे उसमें हमेशा वन प्लस कर देना, और जितने वॉवेल्स हैं उनको आप वैसे ही रहने देना और फैक्टोरियल निकाल देना, है ना। ये हमने शॉर्टकट बना दिया। जितने कॉन्सोनेंट्स हैं, जितने व्यंजन हैं उसमें हमेशा एक जोड़िए और जितने वॉवेल्स हैं उसको रहने दीजिए। तो हमने देखा कि यहां पे कितने व्यंजन हैं, यहां पे तीन व्यंजन हैं, तो एक हमेशा ज्यादा लेंगे। आप एक हमेशा ज्यादा लोगे, चार का फैक्टोरियल, और स्वर कितने हैं, वॉवेल्स कितने हैं, तीन, तो आप यहां कर दोगे तीन का फैक्टोरियल, सॉल्व करोगे 144 आएगा। ऐसा क्यों करते हैं वो मैंने आपको यहां पे समझाया कि भाई तीन थे तो हमने एक क्यों बढ़ाया, वो आपको समझ में आया होगा। इसलिए जितने कॉन्सोनेंट्स हैं उसमें हमेशा वन प्लस करते हैं और आंसर आता है।
जैसे हम और एक और कोई सा छोटा सा एग्जाम्पल लेने की कोशिश करते हैं, है ना। जैसे हम कोई वर्ड ले लेते हैं, हमने कहा चलो इस बार और थोड़ा सा इसको अच्छा बनाते हैं, हमने कहा मुंबई। मुंबई को ऐसे अरेंज करो कि all vowel should come together, सारे स्वर हमेशा कैसे आने चाहिए, साथ आने चाहिए। ठीक है, अब मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना। देखो हमारा नियम क्या है, जितने कॉन्सोनेंट्स हैं उसमें वन प्लस करेंगे। तो पहले तो कॉन्सोनेंट्स काउंट करो, वन टू थ्री, थ्री है, एक ज्यादा लोगे तो आप कहोगे सर चार का फैक्टोरियल। ठीक है, वॉवेल्स कितने हैं, वन टू थ्री, तो थ्री का फैक्टोरियल। लेकिन एम यहां डबल आ रहा है क्या? ये तो यूनिवर्सल रूल है कि अगर कोई लेटर या नंबर रिपीट हो रहा है तो उतने के फैक्टोरियल से तो डिवाइड करना ही है। तो एम दो बार आ रहा है तो आप क्या करेंगे, दो से डिवाइड कर दोगे। तो अब इसका आंसर कितना आ जाएगा, अब आंसर 72 आ जाएगा, क्योंकि इसका 144 था, बस वहां पे टू एक्स्ट्रा है, डिवाइडेड बाय टू। वॉवेल्स की फिक्स पोजीशन लगेगी तो वो मैंने आपको सिखाई दिया, और अगर आपसे कहेंगे वॉवेल साथ में आना चाहिए तो फिर ये चलेगा। देखो खा गए ना धोखा, फिर 144 देने लगे, आंसर 72 आएगा। अगर कुछ रिपीट हो रहा है सो डिवाइडेड बाय टू। रिपीट वाला तो बाय डिफॉल्ट नियम है, सेट है वो, वो तो हर बार लगाना ही है आपको। चले चलो अब क्वेश्चन को थोड़ा सा और टफ बनाते हैं। इस क्वेश्चन को पढ़िए, जल्दी नहीं करना, थोड़ा ध्यान से इसको पढ़ना। हम्म, चार का फैक्टोरियल 24 कैसे आया, क्लास की शुरुआत आप देखिए, आपको पता चलेगा। शुरू में हमने यही सिखाया था कि कैसे आया। हम्म, पार्टनरशिप में बहुत मजे लिए ना तुम लोगों ने, अब रुको जरा, बड़ा मजा आ रहा था पार्टनरशिप में। हम्म, आनंद की अनुभूति हो रही है, अभी रुको, अभी तो चैप्टर शुरू ही नहीं हुआ है। ठीक है, शब्द थेरेपी के अक्षरों को अलग अलग ऐसे कितने तरह सजाया जा सकता है कि स्वर कभी भी एक साथ नहीं आते हैं?
हम्म, ठीक है। देखो अब यहाँ पे इस चैप्टर में ना ये एक जो वर्ड होता है ना नहीं, इसका बहुत ही गजब का महत्व है इस चैप्टर में। नेवर, नो, ऐसे वर्ड जो होते हैं ना, या क्या होते हैं, देखो स्वर कभी भी साथ में नहीं आना चाहिए। अब नहीं आना चाहिए निकालने का कोई डायरेक्ट तरीका नहीं है, तो यहां लगानी पड़ती है शुद्ध देसी एकदम जुगाड़। तो हम ये देखेंगे कि भैया टोटल थेरेपी को कितने तरीके से अरेंज कर सकते हैं, टोटल कितने तरीके हैं, उसमें से वॉवेल्स साथ आए इसकी कंडीशंस को हटा दें तो हमें क्या मिलेगा कि वॉवेल्स साथ ना हो। मैं ऐसी शॉर्टकट में लिख रहा हूं वॉवेल्स नॉट टुगेदर, ये थोड़ा ग्रामेटिकली गलत है लेकिन अपन मैथ्स पढ़ रहे हैं तो गलतियां चल सकती हैं, है ना, समझने का प्रयास करना। जैसे एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं, मैंने कहा कि भैया थेरेपी को बिना किसी रूल रेगुलेशन के आप थेरेपी को कितने तरीके से अरेंज कर सकते हो, तो आपने कहा सर थेरेपी से 100 अरेंजमेंट पॉसिबल है। सुनना एग्जांपल, थेरेपी से 100, अ, पॉसिबिलिटीज हैं, 100 तरीके हैं अरेंजमेंट के। फिर आप बोलोगे सर इसमें 15 ऐसे अरेंजमेंट हैं जब वॉवेल एक साथ आएंगे, 15 ऐसे अरेंजमेंट है जब वॉवेल्स एक साथ आएंगे, तो 100 में से 15 गया, 85 ऐसे वे होंगे जिसमें वॉवेल्स एक साथ नहीं होंगे। मेरी बात समझ में आ रही है, है ना? टोटल केसेस लो, वॉवेल कितने हो सकते हैं साथ वाले केसेस उनको हटाओ, तो जो बचे वो वही केसेस होंगे जिसमें वॉवेल्स एक साथ नहीं होंगे। चलो पूरा करते हैं, आराम से करते हैं। थेरेपी में कितने लेटर्स हैं? 1 2 3 4 5 6 7, तो ये आ गया आपका 7 का फैक्टोरियल। अच्छा कुछ रिपीट हो रहा है क्या? कुछ भी रिपीट नहीं हो रहा, बात खत्म हो गई। चलो अभी आप इसको देखो, स्वर साथ हो वाला केस। अभी आपके लिए क्या है, स्वर साथ हो, और ये अगर हम हटा देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, स्वर साथ न हो, है ना। और ये हिंदी में लिखी दो तुम तो पूरा, कुल माइनस स्वर साथ हो। अब अभी जो आप कर रहे थे स्वर साथ हो, उसको सॉल्व करते हैं, है ना। तो मुझे बताओ यहाँ पे स्वर और व्यंजन कितने हैं? व्यंजन काउंट करते हैं, कॉन्सोनेंट्स काउंट करते हैं, 1 2 3 4 5, ठीक है। यहां कितने हो गए भैया, 5 का फैक्टोरियल। अब 5 है तो एक ज्यादा लेते हैं, तो आप यहां पे क्या लिखोगे, 6 का फैक्टोरियल इनटू जितने वॉवेल्स हैं, आ, एक, दो, बस दो ही है क्या? तो ये हो गए आपके दो का फैक्टोरियल। सेवन का फैक्टोरियल मैं आपको बता चुका हूं फाइव जीरो फोर जीरो, सिक्स का फैक्टोरियल भी बता चुका हूं सेवन ट्वेंटी, टू का फैक्टोरियल हो जाएगा टू, तो ये हो जाएगा आपका five zero four zero, seven twenty का डबल वन फोर फोर जीरो, ठीक है, वन फोर फोर जीरो माइनस करेंगे तो ये जीरो जीरो, फिफ्टी में से अगर आपने फोर्टीन माइनस कर दिया तो ये आपका कितना बच जाएगा, थर्टी सिक्स बच जाएगा। आंसर विल बी थर्टी सिक्स हंड्रेड, छत्तीस सौ डी। ठीक है, पांच हजार चालीस टोटल अरेंजमेंट है, इनमें वन डबल फोर जीरो वो अरेंजमेंट है जब वॉवेल्स एक साथ होंगे, तो जो बचे ये वो केसेस हैं जिसमें वॉवेल्स एक साथ नहीं होंगे। तो जब भी ऐसे नहीं वाले केसेस होंगे इसमें हम उल्टा काम करेंगे, उल्टा चलेंगे, सीधी सीधी बात नहीं करेंगे, उल्टी बात करेंगे, उल्टे का उल्टा सीधा।